हेलो दोस्तों, hindikibindi चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं चर्चा करने वाली हूं आपसे कि कंप्यूटर और देवनागरी लिपि से संबंधित कौन-कौन सी सुविधाएं और सॉफ्टवेयर चले हैं, तो इसके बारे में एक चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि ये आपके सिलेबस के अंतर्गत दिया हुआ है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कंप्यूटर क्या है। तो कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति जो है लैटिन भाषा के कम कंप्यूटर शब्द से हुई है, जिसका तात्पर्य है गणना या गिनती करना। तो कंप्यूटर जो है एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो पूर्व निर्धारित निर्देशों के अनुसार आंकड़ों को प्राप्त करके उनका संसाधन प्रोसेसिंग द्वारा परिणाम को जो है बाहर निकालती है, आउटपुट जो है हमें मिलता है और भविष्य के लिए भी इन आंकड़ों को जो है सुरक्षित रखती है। तो वर्तमान समय में जो ये कंप्यूटर का निर्माण है वो बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है, क्रांतिकारी घटना है। जीवन के हर क्षेत्र में कंप्यूटर आप देख रहे हैं, आज के युग में बिना कंप्यूटर के कुछ भी संभव नहीं है। तो विद्वानों ने इसे, तो इसका हिंदी में जो नाम होगा वो संगणक होगा। और भारत में पहला कंप्यूटर कब आया था, तो इसकी डेट ज़रूर देख लीजिएगा। तो ये 1955 ईस्वी में आया था। आज बिजली के बिल, टेलीफोन के बिल, उद्योग जगत, हवाई यात्रा की टिकट बुकिंग, तो जितने सारे काम हैं, आज हम पढ़ाई भी इस कंप्यूटर के माध्यम से ही, इसके इंटरनेट के माध्यम से ही कर पा रही हैं। और अब बात करते हैं कि हिंदी के क्षेत्र में यानी देवनागरी में कंप्यूटर का बोलबाला किस प्रकार है, देवनागरी लिपि का बोलबाला कंप्यूटर में किस प्रकार है। तो पहले क्या था कि कंप्यूटर में केवल रोमन लिपि का बोलबाला था, केवल इंग्लिश में जो है सारे काम किए जाते थे। लेकिन वर्तमान समय में देवनागरी में समस्त सुविधाएं जो हैं आजकल उपलब्ध हो गए हैं। इस कारण सारे काम जो है रोमन लिपि छोड़ के अब जो है देवनागरी लिपि में होने लगे हैं। अब यहाँ पे पहले कंप्यूटर की बात करें तो सिद्धार्थ जो है पहला द्विभाषी कंप्यूटर था, जिसमें आप देव, देवनागरी लिपि और रोमन लिपि दोनों में काम कर सकते थे। बाद में लिपि नाम से एक और कंप्यूटर विकसित किया गया, जिसमें रोमन के साथ साथ नागरी, तमिल, मराठी आदि में से दो लिपियों की व्यवस्था थी। तो इनमें से कोई भी दो लिपि उसमें आ, कर सकते थे इस्तेमाल। तो आज के युग को हम कंप्यूटर में इतना महत्व है कि इसको हम इंटरनेट का युग भी कह सकते हैं। आज इंटरनेट पर आपको देवनागरी भाषा में, हिंदी भाषा में, चाहे वो समाचार पत्र हो, पत्र पत्रिकाएं हो या कोई भी अन्य जानकारी हो, व्लॉग्स हो, कुछ भी हो, जिनके माध्यम से आज आप कल तरह तरह की चीज़ें सर्च कर सकते हैं और आपको वो मिल भी जाती है। जैसे हंस, आजकल, नया ज्ञानोदय, सहृदय, सचल, सहच सा सहचल आदि जो है इंटरनेट पर उपलब्ध समाचार पत्र है। हिंदी में अनेक प्रकार की पुस्तकें भी आपको उपलब्ध मिल जाएगी। अगर आप गूगल बुक्स पे जाएँगी तो आपको तरह तरह की पूरी पूरी बुक मिल जाएगी। आजकल हम भी जो भी पढ़ाई आपकी चल रही है वह सारा इंटरनेट के थ्रू ही चल रही है और केवल हिंदी माध्यम से ही सारी पढ़ाइयाँ आपकी हो रही है। तो ये इसी का एक विकास का रूप जो है देख सकते हैं, जहाँ हम और आप हैं और हिंदी भाषा के माध्यम से अपना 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 योगदान दे रही है। आपको मैं पढ़ा पा रही हूँ और आप जो है मुझे हिंदी में सुन रहे हैं, उसको देख रहे हैं, लिखे हुए को भी देख रहे हैं। अब तो ऑनलाइन फॉर्म भरने की सुविधा भी नागरी में उपलब्ध है। इसके साथ साथ ऑनलाइन कक्षाएँ एवं परीक्षाएँ भी इंटरनेट के माध्यम से ली जा रही है। तो आजकल देख रहे हैं आप कि कक्षाएँ तो चल रही है, जब से स्पेशली कोरोना का टाइम आया तब से तो आपने देखा ही है कि किस प्रकार से सारी कक्षाएँ जो है ऑनलाइन हो गई थी। और इसके अलावा परीक्षाएँ भी देख सकते हैं कि जितनी परीक्षाएँ ली जाती है वो सारे इंटरनेट के माध्यम से ही ली जाती है। तो कंप्यूटर में नागरी लिपि के प्रयोग से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। और इसका पहला प्रयास कहाँ किया गया था? तो electronic corporation of India Hyderabad द्वारा जो है नागरी लिपि का प्रथम प्रयोग किया गया था। वर्तमान समय में कंप्यूटर निर्माताओं द्वारा 40 से अधिक हिंदी के सॉफ्टवेयर जो है बाज़ार में आपको उपलब्ध मिल जाएंगे, जिनमें आपको अक्षर प्रकाश, सुलिपि, इंडिका, मल्टीवर्ड आदि जो है प्रमुख है। कुछ संस्थाएं भी इस प्रयास में लगी हुई है नागरी लिपि में, वो है आईआईटी कानपुर, आईआईटी दिल्ली और केंद्रीय हिंदी संस्थान दिल्ली। तो ये सब जो है देवनागरी के क्षेत्र में जो है काम कर रही हैं। तो आजकल जो है कंप्यूटर पर यूनिकोड के आने से इतना हिंदी का प्रसार प्रसार बढ़ा है। अब देवनागरी लिपि अथवा हिंदी टंकण की जो है तीन विधियां प्रयोग में लाई जाती है। पहला है रोमिंगटन टंकण शैली। इसमें क्या किया जाता है तो इसका कुंजी पटल रोमिंगटन टाइपराइटर की कुंजी के समान है। जिन लोगों ने पहले टंकण सीख रखी है उनके लिए बहुत ही उपयोगी है। इसमें जिस वर्ण क्रम में पाठ दिखाई देता है उसी क्रम में टाइप भी किया जा सकता है। जैसे कि ये पेज है तो ये इसी प्रकार से इसमें टाइप भी हो जाएगा इस शैली के अंतर्गत। अगली शैली पे आते हैं टी ओ ई फॉन्टिक। तो इसमें भारतीय भाषाओं के लिए वर्णों के लिए जो है समरूपता है। जैसे कुंजी पटल पर पी ओ टी सभी भारतीय भाषाओं में प और ट की कुंजियां होगी। इसी टंकण शैली का सिद्धांत है, जिस क्रम में पाठ का उच्चारण किया जाएगा उसी वर्ण क्रम में उसे टाइप करना, यानी कि जो भी उच्चारित किया जाएगा, बोला जाएगा, उसी माध्यम से टाइप हो जाएगा।
इसकी विशेषता यह है कि इसमें व्यक्ति रोमन अथवा अंग्रेज़ी के ज्ञान के बिना भी अंग्रेज़ी अथवा भारतीय लिपियों में टंकण कार्य कर सकता है, क्योंकि इसमें आप बोल के ही अपना काम कर सकते हैं। तीसरा है फॉन्टेनिक इंग्लिश, इसे रोमानल्ड लेआउट कहते हैं। जगदीप सिंह दांगी के अनुसार इसका ध्वन्यात्मक लिपि अंकन आधारित कीबोर्ड लेआउट कंप्यूटर का वास्तविक keyboard layout O W E R T. यह एक लिपि यांत्रिक विधि है जिसमें कि हिंदी आदि भारतीय लिपि को आपस में तथा रोमन में जो है बदला जा सकता है, यानी कि एक लिपि से दूसरे लिपि में बदल सकते हैं। इसके अलावा आप इंग्लिश में भी बदल सकते हैं। तो यहाँ जो है आप इसका उदाहरण भी देख सकते हैं कि गूगल में भी जब आप डालते हैं वर्ड तो वहाँ आप इंग्लिश में ऐसे विचार लिखेंगे तो आपको ऐसे भी उसमें लिखे हुए आएंगे। तो ये सारा हिंदी क्षेत्र का प्रसार है इंटरनेट जगत में। इस प्रकार हिंदी ने अति अल्प समय में कंप्यूटर के क्षेत्र में आशाजनक वृद्धि की है। जैसे जैसे यह तकनीक विकसित होगी, भारतीय जनता के सभी वर्गों तथा इसकी पहुंच होगी, तो निश्चित रूप से भारत जो है प्रगति की राह पर होगा। कंप्यूटर से जो है हर नागरिक, हर क्षेत्र में जो है सबका भविष्य उज्जवल होगा। अब हिंदी के संगणक कौन से हैं, ये भी एक महत्वपूर्ण पार्ट है। हिंदी के कौन कौन से कंप्यूटर जो है प्रयोग में लाए जाते हैं। मशीनी अनुवाद, गूगल अनुवाद, बिग माइक्रोसॉफ्ट अनुवाद, आईबीएम का वॉटसन, फेसबुक अनुवादक आदि। इसके अलावा दूसरा है व्यक्तिगत सहायक, अमेज़न का एलेक्सा। देखिए एलेक्सा पे आप कुछ भी बोलते हैं वो सीधा आपके टीवी पे दिखता है। जो भी चीज़ आप गाना टाइप करेंगे, गाना टाइप करते तो गाना आ जाता है, कोई नाटक टाइप करना है, जो भी चीज़ें आपको इंटरनेट पर दिखनी है आप एलेक्सा में बोलेंगे तो आपको आ जाता है। तो ये व्यक्तिगत सहायक के लिए है। एप्पल का सीरी, गूगल का गूगल असिस्टेंट, तो गूगल में भी आजकल देख रहे हैं आपकी गूगल असिस्टेंट आ गया है, आप कुछ भी चीज़ बोल के जो है आ, बात अपना आंसर जो है ढूंढ सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट का कॉर्टाना, भारतीय स्टार्टअप का रिवेयर टेक्नोलॉजीज, रिवेयर और टेक्नोलॉजीज का गोपाल, तो ये सारे इसके उदाहरण हैं। अगला है टेक्स्ट विश्लेषण माइक्रोसॉफ्ट का, ध्वनि प्रयोक्ता इंटरफेस फ्लिपकार्ट नेटफ्लिक्स इसका उदाहरण है। और हिंदी वचन की पहचान ध्वनि से टेक्स्ट में, तो कुछ भी हम बोल रहे हैं वो टेक्स्ट में, ये ब्रेना के द्वारा। हिंदी टेक्स्ट से वचन में, और टेक्स्ट है वो फिर बोलने में आ जाएगा, तो गूगल का बोलो ऑफलाइन चीज़ हो गई। दूसरा है तारा, तीसरा है माइक्रोसॉफ्ट की न्यूरल नेटवर्क पर आधारित पाठ से वाक सेवा।
अगला है हिंदी देवनागरी इमेज टेक्स्ट से यूनिकोड यानी कि Hindi O C R Tesseract Google Cloud आदि। भाषा संपादित हिंदी देवनागरी में कंप्यूटर पर लिखने का औजार। इसके अलावा हिंदी वर्तनी जांच की वर्तनी में कोई दिक्कत तो नहीं है। फॉन्ट परिवर्तक, फॉन्ट आप देखते हैं कि एक फॉन्ट से दूसरे फॉन्ट में भी आप बदल सकते हैं। लिपि परिवर्तक, देवनागरी से अन्य लिपियों में परिवर्तन, अनुवादक, हिंदी से अन्य भाषाओं में अनुवाद। हिंदी टेक्स्ट को वाक्य में बदलने का सॉफ्टवेयर हिंदी टीटीएस। हिंदी में बोली गई बात को हिंदी पाठ में बदलने वाला सॉफ्टवेयर वाक से पाठ यानी बोलने से लिखने वाली बात। देवनागरी का ओसीआर किसी छवि में देवनागरी में लिखे सामग्री को कंप्यूटर से पढ़ने योग्य टेक्स्ट में बदलना, हिंदी के विविध प्रकार के शब्दकोश, हिंदी के विश्वकोश, हिंदी की ई पुस्तकें, हिंदी में खोज करना, हिंदी में ईमेल करना, उपयोगी सॉफ्टवेयर का स्थानीकरण और अन्य। देवनागरी का टाइप सेटिंग तथा फॉन्ट डिज़ाइन, देवनागरी का करेक्टर एनकोडिंग एवं संघनन, हिंदी की फोनोलॉजी एवं मार्फोलॉजी। तो ये सारे जो है आपको सर्विसेज जो है हिंदी के मिलते हैं, जो भी कंप्यूटर से संबंधित चीज़ें आपको, सॉफ्टवेयर चीज़ें जो आपको मिलती हैं। हिंदी कंप्यूटिंग के लिए विशेष प्रकार का हार्डवेयर एवं सॉफ्टवेयर का जो है विकास किया गया है, हिंदी के क्रॉसवर्ड और हिंदी के व्युत्क्रम। आगे देवनागरी लिपि से संबंधित सॉफ्टवेयर कौन सा है? तो मंगल जो है देवनागरी लिपि से संबंधित स्क्रिप्ट फॉन्ट है। और मंगल फॉन्ट ऐसा है, आप जैसे रिसर्च पेपर लिखते होंगे तो उसमें भी आपको लिखा जाता है कि जो आपका फॉन्ट होना चाहिए वो मंगल फॉन्ट ही होना चाहिए। तो इतना ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट है। तो मंगल फॉन्ट सभी डिवाइस प्लेटफॉर्म पर प्रदर्शित किया जा सकता है। कोई अन्य यूनिकोड फॉन्ट भी है जो लोकप्रिय है, इसके अलावा अन्य भी है जैसे लोहित, देवनागरी, देवागरी, उत्सव, अपराजिता आदि। इसके अलावा ये भी फॉन्ट है। तो विंडोज़ 10 में पहले से ही मंगल का फॉन्ट है, लेकिन फिर भी आपको लिखने के लिए हिंदी टाइपिंग सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना होगा, तो पहले करना पड़ता था। दूसरा है इंडिक इनपुट सॉफ्टवेयर। तो इसमें क्या होता था कि जो कि तीन बोर्ड कीबोर्ड लेआउट का समर्थन करता है और भारत सरकार भी इसका उपयोग द्वारा भी इसका उपयोग किया जाता है। हिंदी इंडिक इनपुट तीन एक मुफ्त कार्यक्रम है जो उपयोगकर्ताओं को अंग्रेजी क्वेर्टी कीबोर्ड का उपयोग करके हिंदुस्तानी इंडियन लैंग्वेज में पाठ दर्ज कराने का एक सुविधाजनक तरीका है। तीसरा है गूगल इनपुट टूल। तो इंटरनेट का उपयोग जो है हर जगह है। इंग्लिश से ले में आप इसको जो है इंग्लिश से हिंदी में परिवर्तित करें या फिर आप किसी भी चीज़ पर टाइप करेंगे, चाहे वो फेसबुक हो, ट्विटर हो, उसमें आपको हिंदी में टाइप करने की ये अनुमति देता है। Hindi typing, Hindi Indic IME आपको अंग्रेज़ी क्वालिटी की कीबोर्ड के साथ संगत अनुप्रयोगों में भारतीय भाषाओं में ग्रंथों को दर्ज कराने की जो है अनुमति देता है। तो ये सारे टूल है जिनके माध्यम से आप हिंदी भाषा में किसी भी चीज़ को बदल सकते हैं। तीसरा आगे है पार्शियल टाइपिंग, द्विभाषी रचना, लिप्यंतरण, वर्तनी जांच आदि के बाद अनुकूलित सूची में शब्दों का जो है चयन करता है। ऑटो टेक्स्ट हो गया, जो भी आप बोलेंगे वो टाइप होता जाएगा। गूगल इनपुट टूल एक मुफ्त सॉफ्टवेयर है। यह हिंदी सहित जितने भी भारत की प्रमुख भाषाएं हैं उनका समर्थन करता है, उनका ये दूसरी भाषा में ट्रांसफ़र कर देता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको जो है अंग्रेज़ी में टाइप करना होगा, सॉफ्टवेयर जो है ये खुद काम कर लेता है और ना ही इसके लिए आपको हिंदी टाइपिंग सीखने की ज़रूरत है। आप बस उसमें ही लिखेंगे और वो चाहे आप इंग्लिश में ही ऐसे विचार लिखेंगे तो यहाँ पे आपका हिंदी में विचार लिखा आ जाएगा। तो ये इसका उदाहरण है। अगला है हिंदी टाइपिंग मास्टर। तो लोग इस टूल का उपयोग जो है हिंदी टाइपिंग नहीं जानते हैं, वो भी इसका उपयोग करके हिंदी में अपनी जानकारी जो है उपलब्ध कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे कुछ और नाम दिए गए हैं, तो भारतीय ऑपरेटिंग सिस्टम सॉल्यूशन या फिर बॉस, भारतीय open office, open office Hindi project, Hindi spell checker, तो ये सारे आपके सॉफ्टवेयर हैं जो हिंदी टाइपिंग में मदद करते हैं। Mozilla Firefox internet browser, Opera open browser web browser, Indic Joomla open source content management system, Gmail व गूगल के अन्य प्रोडक्ट और ब्लॉगर। तो आजकल ब्लॉगर तो बहुत ही ज़्यादा चल रहे हैं। Live journal, WordPress, Oracle nine point X, Windows XP with the help of Windows XP LIP Hindi, MS Office 2003 with the help of Office 2003 LIP Hindi. तो इसके अलावा है स्पर्श हिंदी टाइपिंग ट्यूटर, बालेंदु शर्मा दाधीच द्वारा विकसित इस हिंदी सॉफ्टवेयर ट्यूटर सॉफ्टवेयर का इंटरफेस सरल हिंदी में है। अगला है Hindi zip drag and drop file. तो इसमें क्या किया जाता है कि ड्रैग और ड्रॉप के द्वारा जो है आप हिंदी में टाइप कर सकते हैं। तो ये सारे हिंदी से संबंधित सॉफ्टवेयर थे जिनके बारे में आपको जानकारी देनी थी क्योंकि आपके सिलेबस में ये चीज़ थी। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ आपको uphesc से संबंधित सारी जानकारियाँ उपलब्ध होती है। धन्यवाद।